भारत और रूस के रिश्ते दशकों से मजबूत हैं। इन दोनों देशों का सैन्य सहयोग भी गहरा और ऐतिहासिक रहा है। आज हम बात करेंगे रूस से भारत को मिलने वाले S-400 air defence system पर आई ताजा खबर की। रूस के डिप्टी विदेश मंत्री एंड्री रुडेंको ने हाल ही में एक बयान दिया है, जिसमें उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि रूस भारत के साथ किए गए सभी रक्षा समझौतों को समय पर पूरा करेगा। उन्होंने यह भी बताया कि रूस भारत की सेना को आधुनिक बनाने और नए उपकरणों से लैस करने में मदद करता रहेगा। रुडेंको ने इस बात पर जोर दिया कि रूस और भारत का सैन्य तकनीकी सहयोग किसी बाहरी दबाव से प्रभावित नहीं होता। उन्होंने यह भी कहा कि भारत को S-400 missile system की आपूर्ति के लिए रूस प्रतिबद्ध है। S-400 air defence system दुनिया के सबसे उन्नत सिस्टम में से एक रहा है। यह सिस्टम छोटी, मध्यम और लंबी दूरी की मिसाइलों को लॉन्च कर सकता है। दुश्मन के हवाई हमलों से बचाव करने में बेहद प्रभावी है। इसकी खासियत यह है कि यह लंबी दूरी पर भी अपने लक्ष्य को भेदने की क्षमता रखता है। रूस ने यह भी बताया कि भारत और रूस के बीच रक्षा क्षेत्र में सहयोग सिर्फ हथियारों की खरीद तक सीमित नहीं है। दोनों देश आधुनिक हथियारों का संयुक्त उत्पादन भी कर रहे हैं, जिससे क्षेत्रीय और वैश्विक सुरक्षा को मजबूती मिलती रहेगी। हालांकि यूक्रेन युद्ध के कारण रूस के कुछ डिफेंस प्रोजेक्ट्स में देरी हुई। S-400 system युद्धपोत और पनडुब्बियों की आपूर्ति में भी कुछ चुनौतियां आई हैं, लेकिन रूस ने भारत को भरोसा दिलाया है कि हर समस्या का समाधान बातचीत से निकाला जाएगा और डील को समय पर पूरा किया जाएगा। दोस्तों, रूस का यह बयान भारत और रूस के गहरे संबंधों को दर्शाता है। यह विश्वास और आपसी सहयोग एक बेहतरीन उदाहरण है। S-400 missile system Bharat की वायु रक्षा को और मजबूत करेगा, जिससे देश की सुरक्षा और भी बेहतर होगी। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। मिलते हैं ऐसे ही अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।